दलितों पर अभी तक भी पूरा भरूसा नहीं जमा है। किन्तु इनके इस दोरे चाल चरित्र वे चहरे आदी से वहां के खास कर दलित वर्ग के लोगों को जरूर सापधान देना है। लेकिन इस से ये भी स्पस्ट है कि कांग्रेस पार्टी यहां अकाली दल वे बीएसपी के बने गटबंदन से काफी ज़्यादा घबराई हुई है। और मुझे ये पूरा भरोसा है कि पंजाब के दलित वर्ग के लोग भी इनके इस हटकंडे के भैकावे में कतई भी नहीं आने वाले हैं। वैसे तो सच्चा ये हैं कि इनको वे अन्य विरोधी पार्टियों को भी मुसीवत में ही या फिर मजबूरी में ही दलित वर्ग के लोग के बल इनने याद आते हैं। ये भी सर्विदित हैं। जैसे आप लोग परंपुझे बावसाब डॉक्टर अंबेदगर का ही उधारन लीजिए। तो यदि कांग्रेश पार्टी के पास जब अंग्रेश भारत को छोड़ कर चले गए थे। हलाके सविधान बनने की परकिरिया पहले ही शुरू हो गई थी। जब अंग्रेश रजाबंध हो गए थे के हम भारत को अजाद कर देंगे। तो जब भारते सविधान को बनाने की बात आई। तो उस समय यदि कांग्रेश पार्टी के पास, पंडित जवाहरलाल नहरू के पास और कंपनी के लोगों के पास, यदि इनके पास बाबा साब डॉक्टर अंबेडगर से बाबा साब डॉक्टर भीमराव अंबेडगर से ज़्यादा काबिल आदमी हो था, तो ये किसी भी कीमत पर बाबा साथ डॉक्टर अंबिडगर को भारते सविधान को बनाने में उसमें शामिल उनको नहीं करते और आज जो पूरे देश में धलितों को आदिवासियों को अन्य पिष्ड़े वर्गों के लोगों को जो कुछ भी उनको कानूनी अधिकार मिले हैं तो शाद वो भी नहीं मिलते और इतना ही नहीं आग जो पूरे देश में तो धार्मी कल्प सिंकक समाद में से खासकर मुसलिम समाद के लोग जो थोड़े घने सुरक्षित हैं तो शाद ये भी नहीं होते कोकि बाबा साब डॉक्टर मेडगर ने इस देश का सविधान किसी जाती और धर्म के अधार पर नहीं बलकि धर्म निर्पेक्स्ता के अधार पर ही बनाया था इतना ही नहीं तो ये भी मैं दलिद्वर्प के लोगों को बताना चाहती हूँ इतना ही नहीं बलकि ठीक इसी परकार यूपी विधान सबा के आमचुनाब होने से कुछ जब अब यूपी में भी विधान सबा का आमचुनाब होने के लिए कुछ समय बचे हैं तो ठीक इसी परकार से यूपी विधान सवा आम चुनाब होने के कुछ समय में, कुछ समय पहले ही, अब जब कुछी महीने बचे हैं, तो यहां भाजपा भी, खासकर OBC समाज के प्रती उबरा, नया नया प्रेम वास्तम में ये दिखाव्ठी, वे हवा हवाई आदिना होकर जदी थोड़ा भी सही वे सारतक होता तो इनकी केंदर वे UP सहित अन्य राजु की भी सरकारे इनके साथ-साथ तो SC वे ST की भी सरकारी नोकरियों में अभी तक इनके बैक लोग को जरूर भर देती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, आज भी पूरे देश में चाहे SC, ST का मामला, OBC का मामला है, तो सरकारी नोक्रियों में इनके पद अभी तक भी खाली पड़े हैं, साथ ही अब तक OBC के लोगों की जातिय जन गन्ना की भी इनकी इस मांग को सविकार कर लिया होता है, जदि थोड़ी भी इनके मन में OBC के प्रति थोड़ी मांदारी होती, थोड़ी सचाई होती, तो अब तक OBC के लोगों की जातिय जन गन्ना की भी इनकी इस मांग को सविकार कर लिया होता है, जबकि इस मामले में सचाई तो ये हैं, कि भाजपा वे अन्या सभी जातिवादी पाठियां भी देश में OBC के लोगों की जन गन्ना कराने में वैसे ही घबरा रही हैं जिस परकार से इनके आरक्षन समंदी मंडल कमीशन की रुपोर्ट को लागू करने में इनके लोगों ने अतियोगुर होकर पूरे देश में अंदूलन किया था। कि पूरे देश में दलित वर्ग के लोगों के साथ जो अति पिषड़े वर्ग के लोग भी हैं तो वो ना कांग्रेस के भैकावे में आने वाले ना बीजेपी ना ने किसी और पार्टी के हैं। को कि इनको ये बात अच्छी परकार से मालूम हैं कि इनको जो कुछ भी मिला है तो वो परम पुझे बाबा साब डॉक्टर भीमरा बंबेटगर के प्रयासों से ही मिला हैं। तो आज जो भी कुछ इनको थोड़ा घना ये जो जातिवादी पार्टी हैं चाहिए कांग्रेस है चाहिए बीजेपी है या अन्य जो भी जातिवादी पार्टी हैं आज जो मुझे पूरा भरोसा है चाहिए यूपी में दलित व्याती पिष्ड़े वर्ग के लोग हैं चाहिए पंजाब में या देश के अन्य किसी भी राज्य में ये लोग अब जल्दी से इनके भैकावे में आने वाले नहीं हैं तो ये भी मैं आज मीडिया के माध्यम से इन पार स्क्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और बेल आइकन की घंटी दवाना ना भूले